Hello guys, मैं Zainul Siddiqui आपकी खिदमत में फिर हाजिर हूँ। इस वीडियो में आपको 2 फुट बाई 5 फुट का यानी 24 इंच बाई 60 इंच का आपको मिरर बेवलिंग विद डिजाइन के साथ में हम ये वीडियो में आपको दिखाएंगे। ये वीडियो आखिर तक देखें, आपको अच्छी तरीके से पता चल जाएगा किस तरीके से हमें बेवलिंग करनी है और कौन से पत्थर यूज करना है और किस चीज से हमें ये बनाना है और क्या कलर हमने कलर यूज किया है इसमें, ये भी आपको वीडियो में पता चल जाएगा। तो ये हमारे कारीगर इसमें कटिंग गिलास कटिंग कर रहे हैं। साइज है इसका 2 फुट बाई 5 फुट। तो इसमें किस तरीके से है, ठीक है गाइस। और आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करें अगर, और शेयर करें अपने दोस्तों में, ताकि वो भी इस वीडियो को देखकर बनाना अच्छी तरीके से सीख जाए। ठीक है गाइस, तो ये हमने ग्लास कटिंग कर लिया है, पट्टी निकाल दी है। और ये 46 नंबर का पत्थर आता है, 46 नंबर का पत्थर, वो आप किसी भी मटेरियल वाले से संपर्क कर सकते हैं। अगर ये पत्थर आपको चाहिए तो आप हमें भी संपर्क कर सकते हैं। क्वांटिटी में अगर चाहिए तो हम आपको अवेलेबल करा देंगे। और ये बेवलिंग का पत्थर होता है, ग्लैंडर आप कहीं भी किसी भी दुकान पे जाकर, मतलब जो जहाँ पे पार्ट्स मिलते हैं वहाँ पे जाकर 46 नंबर का पत्थर भी बोल देंगे आप, वहाँ पे भी मिल सकता है। लोकल में जहाँ पे आपकी नज़दीकी शॉप हो वहाँ पे आपको मिल सकता है। और गाइज ये मशीनें देख रहे हैं आप पीछे, जो कारीगर के पीछे है पॉलिश मशीन, और जिस पे ये गिलास बनेगा वो मशीन चाहिए तो आपको हमें संपर्क कर सकते हैं। आपको हम ट्रांसपोर्ट द्वारा आपके पास ये मशीन भी पहुंचा देंगे। ठीक है गाइस। और आप रहने वाले सूरत के हैं, अगर आपको घर का काम कराना हो डिज़ाइनिंग का surat gujarat में, तो आप हमें संपर्क कर सकते हैं। हम आपको आपका जो भी काम होगा मिरर का डिज़ाइनिंग का जो भी आपका काम हो वो हम आपको करके अच्छी तरीके से दे देंगे। और गाइस बात कर लेते हैं थोड़ा मटेरियल के बारे में। मटेरियल अपने पास सेंसर, हाईलाइटर, डिजिटल प्रिंट। पहले सेंसर की बात करते हैं। हमारे पास सेंसर और उसका एडेप्टर, LED, एक केबल आता है मिरर से बाहर, आपने वीडियो में बहुत वीडियो में मेरी देखा होगा, तो वो अपने पास अवेलेबल है। और साइज़ के हिसाब से मैं आपको बता देता हूँ कौन सा साइज़ में आपका, अगर आप मुझे व्हाट्सएप पे मैसेज कर सकते हैं, फ़ोन कर सकते हैं, तो मैं आपको उसके हिसाब से बता दूंगा कौन सा यूज़ कर रहा है। भाई ये देखिए एमरी है, पत्थर से कटिंग करने के बाद अब इस पर हम एमरी करें, एमरी से इसकी थोड़ा रफ हो जाता है तो एमरी से इसे अच्छी तरीके से सेट कर देंगे पूरी बेवलिंग को। ठीक है। और मैं उसके सेंसर की बात कर रहा था तो मैं सेंसर बता देता हूँ, साइज़ आप मुझे व्हाट्सएप पे बताना तो उसके हिसाब से मैं आपको बता दूंगा कितने एम्पियर का एडेप्टर लगेगा, कौन सा सेंसर लगेगा। ठीक है, अपने पास अवेलेबल है। अगर आपको मालूम ही करना है तो व्हाट्सएप पर आप मैसेज कर सकते हैं, मैं आपको बता दूंगा। तो आप कहीं और से भी खरीद सकते हैं, ये नहीं और भी कहीं से खरीद सकते हैं, मैं आपको बता दूंगा कितने एम्पियर का। मगर गाइस खरीदना हो तो फ़ोन करें, खरीदना हो तो फ़ोन करें। अगर खरीदना नहीं हो, अगर आपको मालूमात लेनी हो बस कि कितना इस साइज़ में कौन सा हमारा यूज़ करना है हमें एडेप्टर सेंसर, तो वो सिर्फ व्हाट्सएप पे ही आप मैसेज करें, ना कि फ़ोन नहीं करें। ठीक है, क्योंकि कुछ भाई होते हैं फ़ोन पे फ़ोन करते हैं और भाई ये कैसे होगा, ये भाई बहुत फ़ोन मतलब ऐसे फ़ोन आते हैं उनको भी मिलने, जिन्हें मटेरियल चाहिए वो फ़ोन वेटिंग में हो जाते हैं। तो आप ऐसा करें, अगर आपको चाहिए तो फ़ोन करें, नहीं चाहिए तो आप व्हाट्सएप पे ही मैसेज करें, तो आपको मेरे पास वक्त होगा तो मैं आपको तो उसका जवाब ज़रूर दूंगा, ठीक है। और ये मशीन है, आपको ये अगर मशीन चाहिए तो ये मशीन भी मैं आपको अवेलेबल करा दूंगा। और आप वीडियो देखें। ये थोड़ा स्लो पे, मतलब मैंने स्पीड थोड़ी ज़्यादा, थोड़ी वीडियो छोटी करने के लिए स्पीड बढ़ा दी थी, मगर स्लो मशीन पे मतलब स्लो पट्टे पे ये नरमाया जा रहा है, ठीक है, स्लो पट्टे पे नरमाया जा रहा है। स्पीड इसकी मशीन की इतनी नहीं है, थोड़ा इसकी मैंने स्पीड बढ़ाई थी वीडियो छोटा करने के लिए, तो इस वजह से, ठीक है। तो इसमें दो पट्टों का यूज़ होगा इसके अंदर, एक स्लो के, एक ये थोड़ा मतलब पट्टा जूना पट्टा होता है, मतलब पुराना पट्टा जो ज़्यादा काम करा हुआ होता है, ठीक है। और इस पर धार जो हम आखिर में मैं नहीं बता पाऊंगा तो इसलिए मैं बता रहा हूँ आपको, अगर धार जब धार मारेंगे तो हम कड़क पट्टा लगाएंगे, जो कंपनी मतलब कंपनी से आता ही आता है ना, उस पट्टे से ही हम इसकी धारे मारेंगे। बेवलिंग इस पर नरमाएंगे जूने पट्टे पे। और गाइज और बात बता देता हूँ आपको, अगर आपसे ये मतलब ये हुनर आता हो और गिलास का काम करते हो तभी आप ये काम करें, अगर आपसे नहीं आता हो तो आप इस काम पे एकदम से हाथ नहीं रखें, क्योंकि गिलास का काम है ये, अगर टूट फूट गया और आपके लग गया तो वो आपकी जवाबदारी होगी, ठीक है, क्योंकि गिलास का काम है, टूटने का भी खतरा रहता है। ये भाई देखना जो हमारा कारीगर है कितने खतरे से खेल के ये गिलास बनाएगा, ठीक है। और मशीन मतलब गिलास गर्दन पे भी रहता है, इसकी धारा भी लगी हुई है, गर्दन मतलब इस पर गर्दन पे भी आएगा, इस पर भी लग सकता है, बहुत खतरे का काम है, तो आपको भी ध्यान से काम करना है गाइज। अगर आपको हुनर है मतलब आपको इसका तजुर्बा है तो आप इसे काम कर सकते हैं। देखिए गले के पास में किस तरीके गले के पास में है धार, इसकी मारा धार है इसके अंदर। अगर थोड़ा सा नज़र इसकी चूकी अगर या थोड़ा बहुत ध्यान इस पर हटा तो गर्दन पे भी निशान लग सकता है, ठीक है। कांच का काम है, गिलास है, गिलास जब लगता है तो बहुत दूर तक चोट मारता है, तो वो आपको ध्यान रखना है। ऐसे नहीं है कि आप एकदम से ही काम करने लगे, तो इसलिए आपको तजुर्बा होना इसके गिलास के लिए ज़रूरी है। ये देखिए गाइज, ये हम पट्टा लगा रहे हैं, इसमें थोड़ा कड़क पट्टा होता है, जो सा कम यूज़ हुआ हुआ पट्टा होता है, तो पीछे की धार जो होती है वो नए पट्टे से यू धार मारते हैं, नए पट्टे से। उससे क्या होता है गाइज, अच्छे तरीके से धार लग जाती है पीछे से, ठीक है। जूना पट्टा पीछे की धार जो पेंट रहता है, बैक पे उस पर पेंट रहता है उसका मिरर की कलाई का, वो नहीं मतलब उसे हटा नहीं पाता, तो इससे इसे नए पट्टा इस पर अच्छे तरीके से काम करता है।
गाइज हमने मशीन पे एक मशीन का काम हो चुका है, पॉलिश मतलब पट्टा अच्छी तरीके से हमने इसकी बेवलिंग नरमा ली है। अब गिलास को चमक, समझ गए, चमक डालेंगे इसमें, तो वो किस तरीके से, ये मशीन भी चाहिए, मशीन भी अपने पास अवेलेबल है। और रमदा होता है इसका लगा के। और ये पानी जो डाला है, पानी नहीं होता, नॉर्मल पानी नहीं होता ये आपको बता देता हूँ। इसके अंदर पाउडर आता है, ग्रीन पाउडर आता है, एक व्हाइट पाउडर आता है, दो कंपनी के पाउडर आते हैं। आप जो भी जहाँ भी कौन सा मिल जा तो वो उस तरीके का यूज़। तो पानी में मिलाकर इसके ऊपर डाला जाता है। डालने के बाद फिर ये पॉलिश खुलती है। इससे क्या होता है, जो हमारी बेवलिंग उस पर नरमाई जाती है, डल रहती है, तो इसमें चमक आ जाती है, ठीक है। रमदा मशीन बोलते हैं इसको, चमक करने के लिए। इसमें गिलास पे चमक आ जाती है इससे, जो धार बनाते हैं बेवलिंग की वो। आधी वीडियो बेवलिंग के ऊपर है, बेवलिंग किस तरीके से हमें करनी है। एक वीडियो में ही मैंने दोनों चीज़ बताई, और आधी वीडियो में आपको गिलास डिजाइनिंग भी करके दिखाएंगे गिलास में, इस मिरर में, ठीक है। बेवलिंग हो चुकी है, ये देखिए 3 सूत की बेवलिंग है ये। गिलास डिजाइनिंग के साइड में ये अब गिलास डिजाइनिंग के ये धार पॉलिश का जो होता है बेवलिंग कारीगर का, उसका काम खत्म हो गया है। अब ये डिजाइनिंग कारीगर के, डिजाइनिंग करने वाले कारीगर का काम चालू। इस पर प्रोटेक्शन रोल लगाया गया इस प्रोटेक्शन रोल। इससे क्या होता है कि स्क्रैच, गिलास पे स्क्रैच नहीं आती है, अपना बेफिक्र कारीगर जो बेफिक्र होकर गिलास पे डिजाइन करता है, ठीक है। तो इस पर प्रोटेक्शन रोल लगा लेना, अगर नहीं हो तो प्रोटेक्शन रोल आपके पास, आपको अच्छी तरीके से जहाँ पे ये गिलास काम करना है मैम उस पर टेबल पे, वहाँ अच्छी तरीके से साफ़ कर लेना है। उसमें गिलास स्क्रैच होगी तो वहाँ से स्क्रैच आ गई तो गिलास ख़राब हो जाएगा, ये आपको देखना है, ठीक है गाइस। ये कटिंग पे प्रोटेक्शन रोल लगाते हैं क्योंकि ये प्लोटर कटिंग है गाइस, ये जो हम यूज़ कर रहे हैं ये प्लोटर कटिंग है, तो इस पर प्रोटेक्शन रोल लगाना पड़ता है क्योंकि ये प्रोटेक्शन रोल लगा देते हैं वहाँ से तो कटिंग, प्लोटर कटिंग ख़राब नहीं होती है, वो अच्छी तरीके से, बिल्कुल अच्छी तरीके से चिपक जाती है। तो प्रोटेक्शन रोल लगा सकते हैं, इसमें फोर्स ज़्यादा रहती है तो उस पर प्रोटेक्शन रोल लगानी पड़ती है। देखिए ये जो आप इस पर रमदा, ये जो अट्टा मार रहा है, इस रमदा मशीन जहाँ जिससे हम गिलास से पॉलिश खोला ना, उसके साथ में आते हैं 4 रमदे, ठीक है। जहाँ से भी लें तो उससे बोल देना कि भाई रमदे के जो चारों साइड के कोने आते हैं वो हमें भेज देना, तो उसके ये अट्टे होते हैं ये, उससे हम गिलास पर स्टिकर चिपकाते हैं। ये जो है जिससे हमने पॉलिश खोला है ना रमदा मशीन, उसके ऊपर जो रमदा लगा हुआ है उसके कोने होते हैं, तो उससे स्टिकर लगाने के लिए बोलते हैं। ये देखिए कटिंग आराम से निकल रही है, अच्छी तरीके फोर्स पे कटिंग हुई हुई है, ठीक है गाइस। तो आपको प्रोटेक्शन रोल हो, आपके पास रोल हो, तो आप कटिंग अच्छी तरह फोर्स में कटिंग करें और अच्छे तरीके से चिपका के, और काम जल्दी खिंचता है। अगर आपकी कटिंग में फोर्स कम होगी तो ये कटिंग मतलब काम जो है ना ज़्यादा टाइम लगेगा। और ये मैंने स्टिकर हर वीडियो बताता हूँ, P2 pink colour का स्टिकर यूज़ करना है अपनों को, ठीक है। पिंक कलर का P2 आता है इसके नाम से।
इसके हम अंदर ब्राउन कलर करेंगे, सिल्वर में मिलाकर सिल्वर। अगर सिल्वर भी आपको चाहिए तो वो भी हम पहुंचवा देंगे आपके पास, नहीं तो आप किसी भी नज़दीकी शॉप पे ले सकते हैं सिल्वर, ठीक है। और इसमें हम करेंगे सन ब्लास्टिंग यानी फ्रोस्टिंग, रेती, तीन भाषा में बोला जाता है। तो कंप्रेसर हमारा 5 HP का है, 5 HP, ठीक है, 3 फेस का है। और ये बालू, ये रेत है गाइस, ये रेत surat gujarat में ये मतलब कंपनी की तरफ से ही रेत आती है बनी हुई। अगर आपके पास ये रेत नहीं है तो आप बालू रेत जिससे चिनाई करते हैं, घर की चिनाई करते हैं, बालू रेत नमक की बराबर मोटी होती है वो, तो आप छान के उससे ये गन में भर के मतलब फ्रोस्टिंग सन ब्लास्टिंग कर सकते हैं, ठीक है गाइस। ये देखिए कारीगर हमारा किस तरीके से फ्रोस्टिंग करेगा इस गिलास पर। और गाइस ये कपड़ा लगाना पड़ता है क्योंकि बाल वाल में मिट्टी थोड़ा आदमी काम करता रहता है तो बार बार तो नहाने का नहीं है, तो इस वजह से थोड़ा मिट्टी से रेत से होता है। और गाइस ये कंपनी की अगर फ्रोस्टिंग मारने के लिए अगर रेत लेते हैं तो इससे धूल नहीं उठती, एक यह है धूल ज़्यादा नहीं होती है, बहुत अच्छा रिजल्ट आता है इसका। और अगर आप बालू रेत लेंगे तो उससे मतलब रेती रूम में जो फ्रोस्ट सन ब्लास्टिंग रूम जो रहता है तो धूल ज़्यादा होती है, डस्ट होती है, ज़्यादा डस्ट उड़ती है, तो इससे ज़्यादा धूल नहीं होती, ठीक है। ये देखिए इस तरीके से कलाई छूट रही है, सन ब्लास्ट मतलब फ्रोस्टिंग हो चुका है हमारा मिरर। अब ये कलर साइड में जाएगा, कलर होने के लिए कलर होएगा अभी, ठीक है। ये देखिए यहाँ पे कलर होगा। ये मेलामाइन ग्लोसी, ग्लोसी बोलते हैं, मेलामाइन ग्लोसी। एक आता है मेलामाइन ग्लोसी गोल्ड आता है, मेलामाइन गोल्ड, एक मेलामाइन ग्लोसी आता है, आप कोई से भी ले सकते हैं। ये सिल्वर आता है, साबू का आता है सिल्वर, ठीक है, इसका भी सिल्वर ले सकते हैं, या सूखा भी पाउडर भी, सिल्वर पाउडर भी आता है, आप उनमें से दोनों में से कोई से भी ले सकते हैं। मेलामाइन ग्लोसी इसमें रखना है, ठीक है, उसमें थिनर डाल देना है हल्का सा, और हल्का सिल्वर डाल देना है फिर उसके अंदर। फिर अपना ब्राउन कलर, कारीगर देखो कलर उससे फर्मा आया है बनने के लिए, तो फर्मे से कलर मिला रहा है। मेलामाइन ग्लोसी में गाइस ये हार्डनर आता है इसके साथ में, मेलामाइन ग्लोसी के साथ में हार्डनर आता है, तो हल्का सा हार्डनर इसमें डाल देना है क्योंकि हमारा मेलामाइन ग्लोसी जो है ये अच्छी तरीके से सूख जाता है। अगर बिना हार्डनर के आप मारोगे तो सूखने का नहीं है, ठीक है। ये देखिए इसके अंदर सिल्वर भी, मेलामाइन ग्लोसी, थिनर और हार्डनर और सिल्वर और कलर है अलग अलग, थोड़े थोड़े ब्राउन है, ऑरेंज है, इस तरीके के मिला के फर्मे से मैच करके इसने कारीगर ने हमारे कलर किया है। ये है व्हाइट पेंट, साबू का व्हाइट पेंट है गाइस। इसमें इसके अंदर इसके साथ भी हार्डनर आता है, हार्डनर की वीडियो नहीं डाल पाया मैं इसमें, कुछ थोड़ा वो हो गया, ठीक है, तो आप भी हार्डनर डाल के ही यूज़ करें, ठीक है। साबू का पेंट है ये, यूज़ करें। और गाइज कलर मारने से ऐसे नहीं है कि आपको एकदम से कलर मार के पेंट मारना है, मतलब 20-25 मिनट ये आपको हवा धूप उसमें, पंखे की धूप उसमें रखना है हवा में, ठीक है। जब ये सूख जाए जब ही पेंट मारना है, ऐसे नहीं है कि पहले पेंट कलर मार दिया फिर हाथों हाथ आपको वीडियो में देख के इसी तरीके से कर दे, थोड़ा टाइम लगाना है, ठीक है। कलर मारने के बाद ब्राउन ये तो उसके पहले हवा में रखना, सूखने के बाद फिर पेंट मारना है, ठीक है। देखिए बेवलिंग हो चुकी है, बेवलिंग है अपनी ये, और ये देखिए स्पार्कल अलग दिख रहा है गाइस, ठीक है। इसकी चमक अगर लाइट पड़ती है और ज़्यादा चमक हो जाती है।
ये जो ब्राउन कलर हमने गिलास इस पर कलर मारा था, पहले कलर मारा है और फिर इस मारने के बाद हमने पंखे के नीचे रख दिया था और वो जब सूख गया था उसके बाद हमने व्हाइट कलर पेंट इसको मारा है। व्हाइट में हार्डनर जरूर मिलाना है, ये ध्यान रखना गाइस। ये देखिए। और गाइस उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी हो तो शेयर करें, लाइक करें और कमेंट करें, कुछ करना हो, ठीक है गाइस। अगर कुछ मालूम करना हो, अगर कुछ मटेरियल चाहिए तो आप मुझे व्हाट्सएप पर वीडियो के शुरू और आखिर में कॉन्टैक्ट नंबर मिल जाता है, ठीक है गाइस। अगली वीडियो में फिर मिलेंगे, जब तक के लिए जय हिंद।